जहीं दोस्तों स्वागत है आप लोग काई कोने वीडियो में दोस्तों आज की वीडियो में लोग बात करने वाले हैं राजस्तान सफाई करमचारी नियू रिकुर्मेंट नोटिफिकेशन के बारे में तो दोस्तों राजस्तान सरकार की तरफ से नगर निकायो में सफाई करम डाउनलोड कर सकते हैं जिसे दोस्तों इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करें कुछ इस तरह से इंट्रेस देखने को मिल जाएगा इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा राजस्थान सरकार स्वास्त्य सासन विबाग राजस्थान जैपूर इसके निकायों के निकायवार विग्यापित कुल सफाई करमचारियों के 13184 रिक पदों पर सीधी भरती है तो इच्छोग निर्धारित योगता धारी अभ्यारतियों से ओनलाइन आवेदन पत्र अमंतिर किये जाते हैं अभ्यारतियों से निकायवार विग्यापित पदों के कर सकते हैं, इसके बाद इस प्रेंच को स्क॑छ करेंगे आप दो सो HERE B आप दो सिरिव को अपैसे यहां प्रिक्रीया के लिगा आपको तरह करना है यहां इसको आप नुट्रिपीकेशन में एकसे इसके बाद इस पेंच को स्कॉल करेंगे इसके बाद दोस्तों यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा आवेदक से आवेदन जनाधार कार्ड के माद्यम से लिया जाएगा अता अपना जनाधार कार्ड को अपडेट रखें तो दोस्तों जिसके पास भी जनाधार कार्ड है उसको दोस्तो अपडेट करा लेना है लेटेस्ट रहेगा तब ही दोस्तो आप इस फ़र्म को प्लाइक कर सकते हैं अब दोस्तों यहापको देखने को मिल जाएगा आवेदन सुल्क तो आवेदन सुल्क दोस्तों यहापको देखने को मिल जाएगा समानने के लिए 6 उर्पे आरच्छी तभियार्थी के लिए 4 उर्पे इसके बाद दिव्याइं के लिए यहाँ पर 4 उर्पे रखा गया है इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा एक बाद पंजिन सुल्क जमा कराने के पश्षाद विभाग द्वारालक से कोई आवेदन सुल्क नहीं लिया जाएगा इसके बाद यहाँ पर आपको पदों का विवरंट देखने को मिल जाएगा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा तो दोस्टो इसको आप deaf notification में आप देख सकते हैं दोस्टो आप जिस जिलें से belong करते हैं उसी जिलें में आपको इस form को apply करना है इसके बाद दोस्तों यहाँ पे कुल पद आपको देखने को मिल जाएगा 13184 पद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा इसके बाद इस पेंच को स्कॉल करेंगे इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा उसे उसी वर्ग के अंदरगत सामयोजित किया जाएगा तो जो दोस्तों नेशनाल इंटरनेशनाल खेला्रे हैं उनके लिए धुस्तों यहां पर जो दो या तिन परसंट छूट है वो दोस्तों आपकोistent देखने को मिल जाएगा यहां पर दोस्तोब खेल का नाव को देखने को जाएगा से बाद चेंपियंसए पर आपको देखने मिल जाएगा इसके बाद ऐसरी समीती अग इस अमbut परिशंग राष्टिया मंडल गेम्स इसके बाद दोस्तों यहां पए आपको देखने की मिल जागा एसन इसके बाद यहां पर आपको देखने वेकेंसिज में चूर देखने को मिल जाएगी इसके पाद इस पेंच को स्कॉल करेंगे आप दोस्ति या पर आपको नूटिकेशन देखने को मिल जाएगा स्कूल गेम फेडरेशन आफ इंडिया द्वारा आयजुद किसी भी खेल कूद के किसी स्कूल नेशनल गेम्स में विवतिस्त या टीम असपर्दा ने भारतिय टीम का परदिन्तुत किया हो या इंडिया उलम्पिक एसोसेयन इससे संबंद नेशनल स्पोर्ट फेडरेशन द्वारा आयजुद किसी भी खेल कूद के किसी राश्टिया ट्रोनेमेंट चंपियन में विवतिस्त या टीम असपर्दा में मेडल जीता हो उसको दोस्तों छूटियां पर दिया जाएगा इसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आयू में छूट देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पर अनसूची जन जाती अनसूची जाती अन्य पिछड़ा वर्ग अति पिछड़ा वर्ग के लिए 5 वर्ग चूट है पूरुस के लिए इसके बाद समानने वर्ग महिला के लिए पांच वर्ष छूट है इसके बाद अनसुची जाती अनसुची जन जाती आने पिछड़ा वर्ग एवन अती पिछड़ा वर्ग एवन आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की महिला अभ्यारती जो राष्थान के मू तीथी को निम्न दस्तावेजों के साथ चैन सम्मिति के समझ उपस्तिस्त होगें तो पहला दोस्तों डाकुमेंट यहां पर आयू संबंदित प्रमालपत्र जन प्रमालपत्र जिसकी जनम तीथी अंकीतों की जीरो टू सत्यापित प्रतिलिपी यानि दोस्तों आपको दो फो ठाज़्य के किसी भी विभाग केंद्र आयूंझ राजी सरकार के आदेस द्वारा संस्तापि 82 संस्ता अर्त सरकारी संस्ता में समेदको प्रतिस्पेस्वन प्रमालपत्र जारी किया गया कार्य देश की दो फोटोकॉपी आपको इसको भी ले जाना है इसके बाद दोस्तों यहां पे आपको दो चरित प्रमार्पत्र की फोटोकॉपी ले जाना है और वर्जिनल भी ले जाना है साथ में जो छो मां के अंदर ही दोस्तों जारी किया गया हो छो मां से उपर आए इसके बाद राजयतान का मूल निमासी होने की स्थिति में सक्चम अधिकारी द्वारा विविद जारी मूल निमास परमादपत्र इसका भी दोस्तों दो फोटोकोपी ले जाना है और ओरिजिनल भी ले जाना है इसके बाद सक्चम अधिकारी द्वारा जारी अनुसुची जा जाती आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग अन्य पिछड़ वर्ग अती पिछड़ वर्ग प्रमाद पत्र ले जाना है जाती प्रमाद पत्र इसके बाद दो फोटोकोपी इसका भी ले जाना है इसके बाद यहां पे आपको विवाहित होनी की दसा में विवाह पंजेन प्रमाद पत्र की दो फोटो कॉपी इसका बाद विधवा होने की दसा में प्रतिक के मित्तु प्रमण पत्र की दो फोटो कॉपी इसका बाद विच्छिन विवाह तलाक सुधा होने की दसा में विच्छिन विवाह तलाक की डिगरी की दो फोटो कॉपी यां पे ले जाना है इसका परभाप्षी दस्तावेज पर्मार्पत्र के अभाब में आविदक का संचकार नहалась योगी तत्तावेज का अन्य कोई मोका नहीं दिया जायेगा दस्तावेज के अभाब यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा जो आपका फोटो रहेगा वो दोस्तों यहां पर बैगराउंड सफेद या हलके रंग की होनी चाहिए और फोटो दोस्तों आपका क्लियर होना चाहिए इसके बाद जो फोटो की साइज है वो दोस्तों यहां पर आपको देखने को मि चाहिए और यह भी डॉक्मेंट दोस्तो जेपी इजी और जेपी इजी फॉर्मेंट में होना चाहिए इसके बद जो अभी यहां पर दस्तावेज है उसको दोस्तों आपको देखने के मिलेगा अभ्यारतियों को सचकार कितिती के समद में अलग से विभाग यह वेब साइट यहां पर वेब साइट आपको देखने को मिल जाएगी एवं SSO पोर्टल पर अवगत कराया जागा अतक क्रिपिया इस भरती के समद में समस्त अध्यन जानकारी के लिए विभाग की वेब साइट को निरंतर रूप से देखते रहे है तो यहां पर वेब साइट आपको जाहिंद वन्दे मातराम